हेलो गाइस तपह बना यास । डावड ख्वेशन चीट चानल मा मा स्वागत गाँजू आज चाहिए महीले तपह याली सोधेगो ख्वेशन ले राकशू जुन चाहिए तपह याली कमेंट आमा सूदन भाद है अब चाहिए यो चाहिए यास में के बना चा बने what do you mean by variable equivalent weight of an element बना चा रहा एसलाई एक्जाम्बल देर इलिस्टेट गरा बना चा रहा यो निम्रीकल सोद्या चा अब एसको क्वेशन डिलाना गरीकाना आयमी सोलुसन तीरा लागा रहा यवड़ा कुरा बंदीन चुमा चाहिं तपा यवडलाई पहिला चाहिं मह पहिस्ट्रा बना चाहिं महों और बनासकाल बनाई पहिस्तलम सोरीकें गर्थे एकल उपत outlet सान्ध खसें आमेशिक क्वेशन रण सोन्होचिं त्यों गोशे नरूमा बनाई दिन्छू अब चाहिए तप एको के हुँँचा बने बची पहिला चाहिए आमेले basic देखी जानु पड़ने उन्छा लाता इसको अब answer तिरा लागाऊं है लाता एसमा चाहिए answer तिरा लाग चाहिए अब एसमा के वन्या चाहिए फर्स्ट पार्ट माँ चाहिए बेरेवल बालेंसी वन्या क्यो वन्या चाहिए इलिमान्ट को त्यों लेखनो पर चाहिए पहिला चाहिए आमे एसको definition लेखाऊं लाता बच्प्डेवल एसको एलिमान्ट ईलिमान्ट को चाहिए एक बंदा देर है एक की वालेंसी वन्या सबस्कोर कर लो सबस्क्राइब करें उत्सक्राइब आते हो अ सबस्क्राइब 아 जिरो शिक्स ग्राम अप मैटल लिबरेटेट एत्ती ग्राम अप ट्रा आइटोजन ग्यास मेजोर्ट एट सेवन डेशिस्टी अमेम अप एजी प्रेशर बन्याचा अन्दू कर्थ एस लाइचा आमी अब चाहिं के लेखाऊं बने गिवन कुरा लेखाऊं है शेकेंड पार् बने ट्राइटोजन दियाचा पायला चैना अम्रग के दियाचा बने पाचिह या एडना शकन उँछ तपाईले 0.06 ग्राम अप मैटल लिखाँ वेट अफ मैटल दियाचा ये वेट अप मैटल दियाचा जसलाइ चाहे आमिले W माने यो चाहे तो पाईको 0.06 ग्राम दियाँच तेसे गरी R को बने को Metal Liberated 56 cc of dry hydrogen बन्याच बन्नुक अट बोलूम अब hydrogen दियाच बोलूम अब hydrogen दियाच बोलूम अब hydrogen जसलाइ B1 माने आमिले कती दियाच बने 56 cc दियाच हुआ क्यूबिक संटिमिटर दियाच बने बच्छी यह इतना शुकनों उन्चो मेज़ोर्ड यो बने अणे चाहे तपाईको pressure दियाच है छे नियो डियाच्य अंडे 60 ann a. living ग्राख ग्रेशर दियाचे आमित लेखना मा नसकतुराँ यह चाहिक owning 159 यह चुरी मोट का नशक चाहिक अनिकज़ कौनेकर चया टेंपरेचर दिया अछं राश लाई अमिले T1 मानेयों जो जाइन 0 degree centigrade दिया अछं राचाइन 273 क्यालभीन भाय आले अभाचाइन एट यसटीपी एट यसटीपी एट एट स्ट्पी एट स्टीप माध के चा बने पछी टेंपरेचर लाया अमिले के मानेयों टेम्प्रेचर हाए मिले T2 माने हूं T2 माने हूं राचाहिं तपयको की होनच बनेवची टेम्प्रेचर टेम्प्रेचर कहती होनच बनेवाची यसमाच 0 degree 273 Calvin हूंच और छाए तपयको pressure pressure यां P2 माने हूं जासला का लाज है AMRO 760 यहमेंवाब पैच सी हूंच यह मैं बढ़ जी उन्छा रचाई बोलूम बोलूम अब हाय टोजन कती उन्छा बने बच्छी आ यहां जासे बीटु मानो यह था छैनो अब यहां एर दाखेडी क्वेशन मा क्ये देख्छा हां मेले बनी सिमिलारेटी यहस्टि यहस्टि पी मा पनी टैंप्रेचर यहां एरना छक्णुँँँचा टैंप्रेचर 273S मा पनी छा S मा पनी 270 टैंप्रेचर रप्रेचर रप्रेचरs का त्यधि नई स्मा चा बनन्नुक अर्था जति भोलूम अं सक्ष्छ अुए अब१ा था पाई आरु यहां… के गरंने सकनु उंच है, using combined gas equation और भो formula लगाएडा पनि लेखना सकनु नों नों चाहे using combined gas equation को formula लगावन नों चाहे combined gas equation P1 B1 often T1 is equal to P2 B2 open T2 गरंनो चाहे यह गरंनु स्वने बत्चि यहां बाटा B2 कती आउँच तापईको यहां धिमाग लगाऊने के सक्चाहों मने बची यहां बोलूम आए पाच्छे आमी के गर्छाहों मने बोलूम थाच्छा बने आमिलाई त्यो डेंसिटी इजी कल्टू मास पन बोलूम हुंचा अब बंदू कर्था मास is equal to d into b लेखना सक्चों आइ d into b लेखना सक्चों अब चाहिए याँ d गो भ्यालू राखनुस रा b गो भ्यालू राखनुस है लाता आमें आरको पान्दा मां गर्छों अब यहाँ एदन सक्चों उन्चा आम्लाइक के आयाच्ग मास is equal to db जेगा शेका शेका शोजी आमीले यहाँ शक्णू उन्चा तपैरो अब चाहिए आमले यो मास भाइटो चाहिए यो चाहिए डेंसिटी बनेको 0.89 हुँछ इन्टु चाहिए भोलों आमरो 56 आई शेक्या चाहिए अब चाहिए यो क्याल्कुलेटर मां क्याल्कुलेट करे पाची कत्या हुँछ एक केजिनाई यो चाहिए येडन सकनुँँछ तापयर है यह येडन though 4.984 यो चाहिए इंटु टेंटो देवावर मांस थिरी आया झेशे है अब यो आई शेक्या पाची आमला एकक्वालेंटर वहाउत निकालनों फेच्छा अबना आमी केफनेको लेक्सु हाँआ इकक्वाल equivalent weight of metal equivalent weight of metal बनेको weight of metal weight of metal अपन तपाइको weight of hydrogen weight of hydrogen weight of hydrogen weight of hydrogen into तपाइको 1.008 उन्छा यो चाहिं तपाइको कती आउंचा बने बचि याद भ्यालो राकनुस weight of metal कती दिया चा 0.06 अपन यो चाहिं 4.984 into 10 to the power minus 3 into 1.008 दिया चाहिं यह चाहिं इसलाइ calculate गरता खेडि करती आँछाई यो चाहि है याद न सक्ना हुँँछा इसको आण्सर ये ले आयो वन्दू करते एक्कवालेंट वेट है ये ये ले शक्षू आठ अच्छा 2.13 से लेख हाँ अब चाहें हमन्हें एक्को बालेन्ट गाटृ गाड़े सेके पसी हामना एप्रोक्षिमेट ऐटमिक वाइट निकालना बड़ छाई यांचे आमें के निकालना सक्षाँ एप्रोक्षिमेट आमे क्यायो Apping Weit निकालना सक्षाँ जुन चाहें तपाइको उन्च 6.4 into specific heat उन्च specific heat उन्च 6.4 अपन specific heat 6.4 specific heat आम्रो कती दिया चाहें यहाँ यहाँ सक्नू उन्च चाहें question मा है चाहें specific heat आम्रो specific heat आम्रो 0.55 दिया चाहे अब यहाँ 0.55 गरें उन्च यहाँ आल्गुलेटर में हांधा हडी कात्या हूं जाई, यह यह यहन्हार्न सकन उल्च तपैगो 11.60 तीरी आया जाई, यह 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 यहन्हार्न सकन उल्च ऑबो, एप्रोक्सिमेट एट मीट आई से गे बचै आम्रों बैलेंशी नीकालन पड़चा, इसमाँ चाहि क्या नीकालन एकोवालेंत weight लेखे मैं एप्रोक्समेट ऐटमी गोई पवरजैनिक कोति क्मक्समेट ऐखा मैं कि 11.6 3 ₹ आँछ ya ॲाह एकोवालेंट , 12.13 अवब यू कोति आँ पवरची हाँ चा बहने वान तीरा गई राचाई, बन्दू कर्था अब हामले के निकालनू पर्चाई याँ एक कोई छी नहीरे आलाँ है, याँ चाहिए फाइंड दा आतमिक वेट अफ मैटल बना चाहिए, आतमिक वेट, तेसकारन चाहिए आमिके लेख्छों बने बच्छी याँ आतमिक वेट इ वेट बालेंसी बनाजा, ओ रुख वेट मेट वेट कटी देआ चाहिए, एक नाँ शक्नाँ चाहिए अलाँ है, याँ वेट नाँ चाहिए, ऑब याँ याँ डियारफोर येख नमीच चाहिए याई इक नभालेंस्या बना चाहिए, the atomic weight of metal the atomic weight of metal is 12.13 amu बने रहे लेखना सकना जोई आरको चाहिए आरको क्वेशन पनी सोदना भाथे जो चाहिए मा आरको वीडियो मा बना जेन जोई रहे चाहिए तपा इरुके गर चाहिए यो लाई हेड़ चाहिए यो वीडियो अरु लाइक पनी गर देन होई और जोनी त्यों लाईक गर देन विडे मा लाईक शयोपनी गर देन गर देन अला दो को लाज बबल दतने खाए यो ट्यापे तो लाईक पे चाहिए फेलरु अ ब्हें गर देना तो त्यों गरिदीनु अला है लाइक शियर रो सस्क्राइब गर दीनु अला रो तपाई अरुको साथी लाइप अनी बननु अला है यूटुब चैनल को बारे मन थैंक यू